क्या आप किसी ऐसे छात्र को जानते हैं जो भारत का रहने वाला है और पाकिस्तान में उच्च शिक्षा ले रहा है? मैं तो नहीं जानता। पहला सवाल तो मेरे मन में यही आया कि उच्च शिक्षा के लिए पाकिस्तान कौन जाता है। खैर, जो भी जाते हैं या जाने की इच्छा रखते हैं उनके लिए एक झटके की खबर है। खबर यह है कि यूजीसी और AICTE ने यानी एस्टेक ने छात्रों को पाकिस्तान के कॉलेजों में प्रवेश के खिलाफ चेतावनी दी है। यूजीसी और AICTE ने बाकायदा एक अधिसूचना जारी कर छात्रों को पाकिस्तान स्थित उच्च शिक्षा संस्थानों में प्रवेश लेने के खिलाफ आगाह किया है। विश्वविद्यालय अनुदान आयोग और अखिल भारतीय तकनीक शिक्षा परिषद द्वारा जारी संयुक्त अधिसूचना में उन छात्रों को एक सलाह दी गई है जो पाकिस्तान में स्थित कॉलेजों और विश्वविद्यालयों में उच्च शिक्षा के लिए रुचि रखते हैं। ये एडवाइजरी उन छात्रों के लिए बेहद ज़रूरी है जो पाकिस्तान में शिक्षा लेकर आते हैं और देश में रोजगार की तलाश करते हैं। इस नोटिस में यह कहा गया है कि कोई भी भारतीय नागरिक या विदेशी नागरिक जो पाकिस्तान के किसी भी डिग्री कॉलेज या शैक्षणिक संस्थान में प्रवेश लेना चाहता है वो भारत में रोजगार या उच्च अध्ययन के लिए पात्र नहीं होगा। पाकिस्तान स्थित उच्च शिक्षा संस्थानों में पढ़ने वाले छात्रों के भविष्य को लेकर बढ़ती चिंताओं के बीच एडवाइजरी में यह कहा गया है कि निकट भविष्य में ऐसे छात्रों के लिए गंभीर परिणाम हो सकते हैं। एडवाइजरी में यह भी कहा गया है कि जो छात्र उच्च शिक्षा के लिए पाकिस्तान के कॉलेजों या विश्वविद्यालयों में जाते हैं उन्हें भारत में सीमित या कोई नौकरी या उच्च शिक्षा का अवसर नहीं मिल सकता है। नोटिस में ये लिखा गया है कि सभी संबंधितों को ये सलाह दी जाती है कि वे उच्च शिक्षा प्राप्त करने के लिए पाकिस्तान की यात्रा न करें। और अगर आप उच्च शिक्षा के लिए पाकिस्तान जाते हैं तो पाकिस्तान में हासिल की गई ऐसी शिक्षा योग्यता, चाहे वो किसी भी विषय में हो, उसके आधार पर भारत में रोजगार या उच्च अध्ययन के लिए पात्र नहीं होंगे। हालांकि भारतीय नागरिकता प्राप्त प्रवासियों को राहत दी गई है। यूजीसी और AICTE ने यह भी कहा है कि जिन प्रवासियों को भारतीय नागरिकता दी गई है वे इस खंड के अपवाद होंगे। मतलब प्रवासी और उनके बच्चे जिन्होंने पाकिस्तान में उच्च शिक्षा की डिग्री हासिल की है और जिन्हें भारत द्वारा नागरिकता मिल चुकी है, MHA से सुरक्षा मंजूरी मिलने के बाद वो भारत में रोजगार प्राप्त करने के लिए पात्र होंगे। समाचार एजेंसी PTI के रिपोर्ट के मुताबिक AICTE के अध्यक्ष अनिल सहस्त्रबुद्धे ने कहा है कि भारतीय छात्रों को उच्च शिक्षा के लिए किन किन देशों में जाना है इस पर उन्हें सलाह की ज़रूरत है, ताकि वे भारतीय नियमों के साथ समानता के बिना डिग्री के साथ न उतरें।
उन्होंने कहा कि माता-पिता और छात्रों को अपनी मेहनत की कमाई को किसी ऐसी चीज़ के लिए बर्बाद नहीं करना चाहिए जिसकी भारत में समानता न हो। उन्होंने कहा कि हमने यूक्रेन सहित अन्य देशों के साथ भी इसी तरह के मामले देखे हैं और फिलहाल चीन में पढ़ने वाले छात्र भी इसके ताज़ा उदाहरण बने हैं। यूजीसी के अध्यक्ष जगदीश कुमार ने भी ये बात कही कि हाल के दिनों में हमने ये देखा कि कैसे हमारे छात्रों को कठिनाइयों का सामना करना पड़ रहा है, क्योंकि वे अपनी पढ़ाई जारी रखने के लिए वापस विदेशों में नहीं जा पा रहे हैं। हाल के दौर में अगर देखें तो विदेशों में पढ़ने वाले भारतीय छात्रों को काफ़ी परेशानियों का सामना करना पड़ा। चीन में पढ़ने वाले हजारों छात्र अभी भी परेशान हैं। चीन ने पाकिस्तान और श्रीलंका के छात्रों को वापस आने की इजाज़त दे दी है, जबकि भारतीय छात्रों को लेकर अभी भी फैसला नहीं किया गया है। रिपोर्ट के मुताबिक भारत सरकार चीन को लेकर बहुत जल्द फैसला लेने वाली है। AICTE के अध्यक्ष ने कहा है कि शिक्षा समानता केस टू केस के आधार पर दी जाएगी और कुछ को परीक्षा देने की आवश्यकता हो सकती है। ये उन्होंने ये भी कहा कि कुछ कठिन परिस्थितियों के लिए मामले अलग हैं, इसलिए जिन्हें भारत सरकार से नागरिकता मिली है उन्हें सरकार समर्थन देगी। तो बाहर डिग्री लेने जा रहे हैं तो सोच समझ कर जाइए और पाकिस्तान में अगर उच्च शिक्षा प्राप्त करने का इरादा रखते हैं तो रखिए, लेकिन भारत में नौकरी की या उच्च अध्ययन की मत सोचिए। लेकिन मेरा सवाल अब भी यही है कि पाकिस्तान का हाल देखकर वहाँ उच्च शिक्षा के लिए जाता कौन है? आपको अगर ये पता है तो कमेंट सेक्शन में लिखकर ज़रूर बताएं। इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे किसी नई जानकारी के साथ। नमस्कार।